नमस्कार, Views Today में आपका स्वागत है। जम्मू कश्मीर सरकार ने जब से लैंड ग्रांट रूल्स 2022 नोटिफाई किए हैं, तब से बिजनेस कम्युनिटी और जहां जम्मू कश्मीर में जितनी भी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है उनकी तरफ से इसकी कड़ी आलोचना की गई है और कई तरह के उन्होंने इस पर क्वेश्चन मार्क भी उठाए हैं और ख़ास करके उन्होंने बताया कि इस तरीके से अगर ऐसा करने से जो एग्जिस्टिंग बिजनेस कम्युनिटी है या बिजनेस जो चल रहे हैं उनको बहुत ही वो प्रभावित होंगे। आ, इन सब पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ इस समय chamber of commerce industries Jammu के प्रेसिडेंट अरुण गुप्ता जी हैं। इनसे डिटेल में बातचीत करेंगे और जानेंगे कि किस तरीके से जो सरकार ने ये जो नया रूल लाया है, लैंड ग्रांट रूल्स लाया है, कैसे ये अभी जो एग्जिस्टिंग बिजनेस कम्युनिटी है उसको अफेक्ट कर रहा है। आज सर, Views Today में सबसे पहले आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
आ, सर, मैं आपसे जानना चाहूँगा कि सरकार ने कहा कि ये लैंड जो ग्रांट रूल 2022 लाए गए हैं ये आम लोगों के हित में है, लेकिन ये देखा गया है कि बिजनेस कम्युनिटी आपकी तरफ से और कश्मीर की भी जो वहाँ की बिजनेस कम्युनिटी उनकी तरफ से काफ़ी इसकी आलोचना की गई है।
देखिए, लैंड ग्रांट रूल जो आज गवर्नमेंट की तरफ से इशू किया गया है 2022, <clears throat> इसके ऊपर मेरी पहले भी काफ़ी बार गवर्नमेंट से बात हुई और मैंने कहा कि कोई ऐसी पॉलिसी आनी चाहिए क्योंकि लीज डीड लोगों की ख़त्म हो चुकी थी और उसमें सिर्फ और सिर्फ नज़ूल लैंड नहीं था, उसमें एग्रीकल्चर लैंड भी था, उसमें कस्टोडियन का आ, उनकी भी कई लोगों की आ, जो लीज डीड ख़त्म हो चुकी थी। हाउसिंग डिपार्टमेंट के बहुत सारे ऐसे जगहें थी जिनकी लीज डीड ख़त्म हो चुकी है। और ये आ, मेरी तरफ से मैंने बार-बार यही रिक्वेस्ट की, जेडीए की तरफ से भी मैंने उनको भी अपनी रिप्रेजेंटेशन दी कि आप अपनी कोई पॉलिसी लाइए जिसमें जिन लोगों की लीज़ ख़त्म हुई है, एक तो उनकी लीज़ जो है उसको रिवाइव किया जाए और दूसरा फ्री होल्ड के लिए स्पेशली मैंने उनको कहा कि पिछले 30 साल से मैं देख रहा हूँ कि भाई हमारी कोई भी कॉलोनी जो है वो डेवलप नहीं की गई है और हमारा फोकस जो है वो सिर्फ और सिर्फ उन्हीं चीज़ों पे पड़ा हुआ है जो एग्जिस्टिंग है और उसमें चेंज लाने की ज़रूरत है। मैंने अपनी तरफ से बार-बार रिक्वेस्ट की, मैंने एलजी साहब से भी बात की थी इस बारे में, तो उन्होंने कहा कि लैंड पॉलिसी जो है हम नई लैंड पॉलिसी ला रहे हैं। लेकिन उसमें एक चीज़ क्लियर थी, मैंने बिल्कुल आउटराइटली एक बात कही थी कि हम लोग जो हैं, हम लोग फ़िक्रमंद हैं सिर्फ अपनी बिज़नेस कम्युनिटी के, और कोई भी ऐसी पॉलिसी जो हमारे बिजनेसमैन को डिस्टर्ब करेगी या उनको अफेक्ट करेगी, हम उसके खिलाफ खड़े हो जाएंगे।
और आज जो पोजीशन बनी है, मैं समझता हूँ पहली बात तो ये है कि जो आज लैंड ग्रांट रूल बना है उसमें जो छोटा बिजनेसमैन है उसको स्पेयर किया गया है। हाउसिंग जो है, जिनके पास रेजिडेंशियल प्लॉट्स हैं उनको स्पेयर किया गया है, उनके लिए अलग से एक पॉलिसी बनेगी। अभी तक वो पॉलिसी जो है अभी सामने नहीं आई है। लेकिन बहुत सारी ऐसी लैंड्स जिन जिन लोगों के पास हैं, जो पुराने होटल्स हैं, पुराने जिन्होंने कोई इंडस्ट्रियल लैंड बनाई होगी, उनके लिए आज की डेट में ये जो लैंड ग्रांट रूल है वो प्रॉब्लम वाला है। और अभी तक क्योंकि गवर्नमेंट की तरफ से नोटिस भी कोई इशू नहीं किए गए हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे हमारे अदारे हैं जो आने वाले दिनों में इस रूल की वजह से डिस्टर्ब हो जाएंगे। और मैं मैं अपनी तरफ से गवर्नमेंट को यही कहना चाहता हूँ कि कोई भी ऐसा रूल, क्योंकि गवर्नमेंट का काम जो होता है वो लोगों को बसाना होता है, उनको डिस्टर्ब करना नहीं होता। premium जो है वो गवर्नमेंट का हक है। अगर गवर्नमेंट जो है कोई premium लेना चाहती है, कोई इस तरह का कोई बनाना चाहते हैं कि भाई उनसे उनकी जो वैल्यू है उसके मुताबिक हम लोग premium लेंगे, तो हमें इसमें कोई, मुझे नहीं लगता है कि हम उसके अगेंस्ट खड़े होंगे। लेकिन फिर भी मैं अपनी तरफ से ये बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि जो लोग चीज़ें बनी हुई हैं उन लोगों को डिस्टर्ब करने की जगह अगर नई चीज़ें बने तो उसमें नए लोग भी जो हैं वो कहीं ना कहीं एडजस्ट होंगे, उनको रहने के लिए, बनाने के लिए जगह मिलेगी और वो जो दायरे बनेंगे वो मेरे ख्याल में एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट करेंगे।
सरकार का कहना है कि जो लैंड ग्रांट रूल में चेंजेस लाई गई हैं ये बहुत ज़रूरी थी, क्योंकि इससे आम जो कॉमन मासेस हो हैं उनको उसका फ़ायदा होगा, क्योंकि पहले के जो रूल्स थे वो रिग्रेसिव थे, आउटडेटेड थे और they were against the common masses. इस रूल में उन्होंने कहा कि जो outgoing लीज होल्डर्स हैं उनको दोबारा re-auction करने का भी एक मौका मिलेगा और सेकंड, अगर उन्होंने किसी तरह का उस लैंड पर, गवर्नमेंट लैंड पर स्ट्रक्चर अगर बनाया है, उनको पूरी पेमेंट जो है उसकी दी जाएगी after assessing by the concerned authority.
देखिए, आज तक पूरे हिंदुस्तान में इस तरह का रूल जो है कभी इफेक्ट में नहीं आया है। ये अपने आप में एक नया रूल है। अब उसमें लोगों की तरफ से या गवर्नमेंट की तरफ से क्या होगा, लोग जो है किस तरह से रिएक्शन देंगे, अभी तक क्योंकि चैम्बर के पास तो कोई आया नहीं। और दूसरी बात यह है कि ये जो रूल है, बेसिकली ये रूल बना है उस जजमेंट पे जो सुप्रीम कोर्ट ने दी थी। क्यों सवाई मान सिंह जो होटल है जो आज की डेट में टाटा के पास है, उसमें एक रूलिंग आई थी सुप्रीम कोर्ट की जिसमें टाटा को उसका फर्स्ट राइट दिया गया था, लेकिन re-auction में, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि क्योंकि लीज डीड ख़त्म हो चुकी है, अब इसको गवर्नमेंट को अथॉरिटी है कि वो इसको re-auction में ले जा सकते हैं, लेकिन जो पहला राइट है वो रहेगा टाटा का। ये तो हुआ सुप्रीम कोर्ट का एक डायरेक्शन, एक वहाँ से जो जजमेंट आई है। लेकिन मैं समझता हूँ कि जम्मू और कश्मीर में टाटा बिरला जो हैं यहाँ अभी कहीं हमें दिखाई नहीं देते। यहाँ छोटे छोटे बिजनेसमैन हैं और मैं समझता हूँ कि एक तो स्टेट की जगह आज यूटी है और यूटी के अपने रूल होते हैं। अब उन रूल्स में मैं जाऊँ, क्योंकि ये रूल जो है गवर्नमेंट का है, आ, मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि लोगों को ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए, बल्कि कोई ऐसा एक सिस्टम बनाना चाहिए, ऐसी एक committee जो है फॉर्म करके कि वो committee जो है वो एक premium जो है फिक्स करे और एज़ पर जो इनका लॉ बना है और जो आज लोग बैठे हुए हैं अपनी अपनी जगह पर, उनसे premium ले करके और उसको फ्री होल्ड करें। और रेजिडेंशियल के लिए भी कोई ना कोई एक पॉलिसी जो है वो आनी चाहिए, क्योंकि वो भी बहुत ज़रूरी है। अभी तक उसके ऊपर गवर्नमेंट ने कोई अभी अपनी स्टेटमेंट नहीं दी है, लेकिन उन्होंने ये ज़रूर कहा है एलजी साहब ने कि हम लोग जो है छोटे दुकानदारों को और जो रेजिडेंशियल जो एरियाज़ हैं हम उसको डिस्टर्ब नहीं करेंगे। ये एक welcome step है हमारी तरफ से। लेकिन फिर भी मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि यहाँ पर हमें उस पैमाने पर नहीं लेके जाना चाहिए जहाँ हम टाटा बिरला की बात करें। आ, मुझे लगता है कि एक पॉलिसी बननी चाहिए जिसमें आ, इन लोगों से premium लेकर के और इनको कंटिन्यू करना चाहिए।
आप, <clears throat> सरकार ने अपने स्टेटमेंट में ये भी कहा, एलजी साहब ने भी अपनी स्टेटमेंट में कहा कि इस पूरे प्रोसेस में सिर्फ 400 से 500 लोग ही जो है अफेक्टेड होंगे, बाकी बाकी वाले उनको किसी तरह का इसमें कोई डिस्टरबेंस नहीं होगी। आ, सिर्फ उनका मेन जो पॉइंट था उनकी तरफ था कि कुछ लोग बहुत ही कम रेंट में, मतलब उनके पास बहुत बड़ी प्रॉपर्टी है, यानी कि एक उन्होंने ये भी स्टेटमेंट इस्तेमाल की कि पाँच रुपए का रेंट देकर वो सौ करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी इंजॉय कर रहे हैं। हमारा सिर्फ उनकी तरफ ध्यान है कि वो जो प्रॉपर्टी है सरकार की वो वापस ली जाए, उसे दोबारा re-auction करके रेवेन्यू जनरेट किया जाए।
देखिए, जब उनको अलाट की गई तो उस समय पॉपुलर गवर्नमेंट थी। अब पॉपुलर गवर्नमेंट ने किस तरह से उन लोगों को इतनी इतनी प्रॉपर्टी जो है मिनिमम रेंट पे अलाट की है, ये देखने की बात है। और उसमें कहीं अगर गवर्नमेंट को लगता है कि भाई गलत तरीके के साथ उनको अलॉटमेंट की गई है, वो गवर्नमेंट जो है वो अपना काम करे। लेकिन फिर भी मैं यही कहूँगा, रेंट बढ़ाना भी गवर्नमेंट का काम है, premium लेना भी गवर्नमेंट का काम है, लेकिन इसमें ये देखना चाहिए चाहे कोई भी हो, उनकी अपनी इन्वेस्टमेंट है। और इन्वेस्टमेंट में अभी की मैं ये बार बार कह रहा हूँ कि मेरे पास अभी तक कोई नहीं आया है, लेकिन जो मेरी अपनी फीलिंग है वो यही है कि गवर्नमेंट को अपना रेवेन्यू लेने का पूरा हक है, रेंट को बढ़ाने का पूरा हक है, क्योंकि जिन लोगों ने पॉपुलर गवर्नमेंट के टाइम में बेनिफिट लिए हैं, उनसे अगर गवर्नमेंट जो है कोई चीज़ जो है एक्स्ट्रा में लेती है, हमें कोई दिक्कत नहीं, लेकिन हमारा जो कंसर्न है वो वही है कि हमारे छोटे बिजनेसमैन जो हैं, हमारे जो रेजिडेंशियल में रहने वाले लोग हैं, उनको डिस्टर्ब नहीं किया जाना चाहिए। ऐसी पॉलिसी जो है पहले ही बना करके, ताकि एक बार पिक्चर जो है वो क्लियर होनी चाहिए। और बहुत सारे जो बाकी अदारे हैं, चाहे वो जेडीए है, हाउसिंग है, कॉरपोरेशन है, इनकी भी लीज डीड यहाँ पर जैसे फ्रूट मंडी, सब्जी मंडी की है, इनकी लीज डीड भी ख़त्म हो चुकी है। और मैं समझता हूँ कि एक पॉलिसी के तहत इनसे भी premium लेकर और पॉलिसी बननी चाहिए। छोटे दुकानदार हैं, छोटे दुकानदार जो हैं, एक बार इनकी पोजीशन जो है ख़राब हो जाएगी तो मुझे नहीं लगता है कि ये survive कर सकेंगे। और मेरे मानना यही है कि इन लोगों को भी ऐसी पॉलिसी में, जिस तरह से एलजी साहब ने कहा कि हम लोग छोटे बिजनेसमैन को डिस्टर्ब नहीं करेंगे या हम रेजिडेंशियल के लोगों को नहीं डिस्टर्ब करेंगे, वही पॉलिसी को अपनाते हुए इन लोगों के साथ भी वैसे ही जो इनकी लीज डीड ख़त्म हुई है उसके ऊपर कोई ना नई पॉलिसी बने। और मैं समझता हूँ कि अगर फ्री होल्ड किया जाता है, अगर इनकी प्रॉपर्टी पे premium लेकर के इन लोगों को फ्री होल्ड किया जाता है, तो उसमें लोगों, मतलब गवर्नमेंट के पास भी इतना रेवेन्यू इकट्ठा हो जाएगा कि नई जो एरियाज़ हैं उसको डेवलप किया जा सकता है, कमर्शियल हब्स जो हैं वो नए बन सकते हैं। और अभी तक गवर्नमेंट का फोकस जो है सिर्फ और सिर्फ उसी अदारे में है, तो मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट को भी अपना अदारा बढ़ाना चाहिए।
लेकिन re-auction प्रोसेस में आप इतने रिलक्टेंस क्यों हैं?
देखिए, री जब re-auction की बात आती है उसमें, आ, क्योंकि देखिए आज जम्मू में अगर हम लोग देखेंगे, जम्मू का बिजनेसमैन जो है अभी कभी compete नहीं कर सकता जो नेबरिंग हमारी स्टेट्स हैं, चाहे वो पंजाब है, चाहे अगर है, अगर गुजरात से लोग आते हैं, महाराष्ट्र से आते हैं, बेंगलोर से आते हैं, तो इन लोगों के साथ कंपटीशन में आना हमारे जम्मू के लोगों का बहुत मुश्किल है, क्योंकि जम्मू में जो बिज़नेस हैं वो एक लिमिटेड अदारे में है। वहाँ का जो बिजनेसमैन है वो किसी भी हद तक जा सकता है। आज हम लोग अपनी इंडस्ट्री की ही बात कर लें, हमारी इंडस्ट्री जो है, अब अब अगर हम बात करेंगे गुजरात की, तो गुजरात में हर दिन पाँच दस नई इंडस्ट्रीज़ लग रही हैं, और हमारे अगर जम्मू की बात करेंगे तो हर दिन यहाँ पर पांच इंडस्ट्री बंद हो रही हैं। तो इस तरह की पोजीशन में जब हमारे यहाँ पर स्टेट में लोगों के पास इतना, मतलब फाइनेंस की पोजीशन जो है वो इतनी साउंड नहीं है, बिज़नेस जो है, क्योंकि हम लोग टेल एंड पे रहते हैं, बिज़नेस जो है यहाँ पर हम लोग जो हैं ठीक है इनकम लोगों की होगी, लेकिन इतनी इनकम नहीं है जिस तरह से हम कंपटीशन जो है बाकी स्टेट्स के साथ कर सकें। वहाँ से लोग आएंगे, यहाँ पर ऑक्शन में बैठेंगे, तो नेचुरली उनकी तरफ से बिड जो है वो बढ़ा करके ही दी जाएगी, जबकि हमारे लोगों के पास इतना फाइनेंस नहीं हो सकता, क्योंकि बिजनेस के सिस्टम है। अभी ये समझने की बात है, ये डिबेट की बात है, बड़ी लंबी डिबेट है इसके ऊपर। तो मैं समझता हूँ कि इस तरह की चीज़ जो है वो नहीं करनी चाहिए, जम्मू के लोगों को डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए। और मैं यही चाहूँगा अपनी तरफ से कि premium लेना जो है वो गवर्नमेंट का हक है, उसके बारे में मैं नहीं बोल सकता, लेकिन लोगों को डिस्टर्ब किए बिना अगर हम लोग कोई चीज़ कर सकते हैं जिसमें गवर्नमेंट को भी रेवेन्यू आ जाए और लोगों को भी रिलीफ जो है वो।
आपका कहीं ना कहीं कहना है कि लैंड ग्रांट रूल 2022 को फॉर्मुलेट करने से पहले स्टेक होल्डर्स को भी कॉन्फिडेंस में लेना चाहिए था।
मैंने हमेशा एक बात कही है, गवर्नमेंट जो है अपना काम करती है, एलजी गवर्नमेंट है, इसमें आ, मतलब मुझे लगता है कि अगर पॉलिटिकल एडवाइज़र देखें तो एक ही पॉलिटिकल एडवाइज़र है आज की डेट में, स्टेक होल्डर्स के लिए कहीं जगह नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि कोई भी काम कभी भी ऐसा हुआ नहीं है, चाहे वो पॉपुलर गवर्नमेंट के टाइम में हो, चाहे गवर्नमेंट के जब गवर्नर रूल थे यहाँ पर, उस समय भी जो स्टेक होल्डर्स थे उनके साथ मीटिंग्स होती थी और ज़रूरत है ज़रूरत है उनके साथ मीटिंग करके उनको सेटिस्फाई करके अगर हम लोग कोई भी स्टेप लेना चाहते हैं तो गवर्नमेंट के लिए भी इजी हो जाता है। तो मुझे लगता है कि गवर्नमेंट को सोचना चाहिए इसके ऊपर कि भाई स्टेक होल्डर्स जो हैं उनकी इन्वॉल्वमेंट जो है ज़रूरी है, हर चीज़ के लिए ज़रूरी है। फैसला लेना गवर्नमेंट का काम है, लेकिन जब आप डिस्कशन ही नहीं करेंगे, किसी बात पे डिबेट ही नहीं करेंगे, तो किसी चीज़ का पता कैसे चलेगा कि लोगों के दिल में क्या है और गवर्नमेंट क्या करना चाहती है। लोगों के दिलों की बात जो है वो सुनिए, फिर उसके ऊपर फैसला लीजिए। फैसला तो आपने लेना है, फैसला पब्लिक नहीं ले सकती, फैसला जो है वो गवर्नमेंट का काम है, लेकिन कम से कम उनके दिल की आवाज़ सुनिए। और मैं समझता हूँ कि ये जो चीज़ है आज की डेट में वो कहीं ना कहीं उसमें कमी है और इस कमी को गवर्नमेंट को ज़रूर दूर करना चाहिए। स्टेक होल्डर्स के साथ, पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स जो हैं, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स जो हैं, उनके साथ टाइम टू टाइम मीटिंग्स होनी चाहिए, किसी भी बात को लेकर के डिबेट होनी चाहिए और बेस्ट जो है वो पब्लिक को किस क्या कैसे मिल सकता है। हम स्मार्ट सिटी की तरफ हैं, लेकिन स्मार्ट सिटी में भी कई बार हम लोग कहते हैं कि डिबेट करिए, डिस्कशन करिए, लेकिन क्योंकि ऐसी कोई, ऐसा कोई प्रोविज़न है नहीं आज की डेट में। तो मैं मुझे लगता है कि कुछ ऐसी चीज़ें भी इस स्मार्ट सिटी में हो जाती हैं जो पब्लिक की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, जहाँ मतलब हम समझें कि भाई इससे सिटी स्मार्ट नहीं बनती है। तो जब हम लोग जो हैं पब्लिक की इन्वॉल्वमेंट करते हैं तो हर चीज़ जो है पिक्चर भी क्लियर होती है, लोगों की डिमांड भी क्लियर होती है और गवर्नमेंट को तो वही करना है जो गवर्नमेंट का, जो जिसमें गवर्नमेंट को लगे कि मुझे यही करना चाहिए। लेकिन अगर वो सुनेंगे ही नहीं तो गौर पब्लिक को कैसे पता चलेगा कि भाई हाँ जी गवर्नमेंट जो है वो हमारे मुताबिक कोई काम कर रही है या सिर्फ वो बंद कमरे में बैठ कर के वो डिसीज़न ले रही है।
अब मेरा आपसे ये प्रश्न है कि जब से आपने चेयर संभाली है, तब से आपको क्या लग रहा है कि यहाँ पर एक पॉपुलर गवर्नमेंट की एब्सेंस में बिजनेस कम्युनिटीज़ को कितनी ज़्यादा डिफ़िकल्टी आई है एज़ कंपेयर टू जब पहले यहाँ पे गवर्नमेंट्स हुआ करती थी?
देखिए, ये तो डिफ़िकल्टी की जहाँ तक बात है तो डिफ़िकल्टी तो है ही है, क्योंकि पॉपुलर गवर्नमेंट में अगर हम हमारे हर डिपार्टमेंट की अलग मिनिस्ट्री होती थी, हम अलग अलग डिपार्टमेंट में जा कर के अलग अलग मिनिस्टर से बात करके हम लोग जो हैं अपनी बात रखते थे। आज की डेट में जब भी हमें कोई बात करनी होती है, एलजी साहब से बात होती है, चीफ सेक्रेटरी से बात होती है और फिर उसके बाद हमारे पास जो है ऑप्शन बचती है वो है हम लोग डिवकॉम के पास ही हमेशा जाते हैं कि भाई आप हमारे इश्यूज़ जो हैं उसको रेज़ करिए। मैं समझता हूँ कि पॉपुलर गवर्नमेंट जब भी होती है उसको, क्योंकि ये एक वोट की राजनीति है, उनको पता होता है कि कल को हम लोग इनके अगेंस्ट खड़े होंगे तो हमें वोट जो है उसमें कहीं प्रॉब्लम आ जाएगी, आने वाले दिनों में हमारी इलेक्शन में हमें ये प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। आज का जो सेटअप है उसमें कहीं वोटिंग राइट की बात है ही नहीं, इसमें कहीं <clears throat> वोट नहीं डालने की बात हो या हमें इसके अगेंस्ट कहीं कोई नुकसान होने वाला है, गवर्नमेंट को इस चीज़ का कोई नुकसान नहीं। लेकिन मैं फिर भी यही कहूँगा कि भाई गवर्नमेंट काम कर रही है, ये नहीं है कि जम्मू में डेवलपमेंट हो रही है, लेकिन जो चीज़ें हम लोग सोचते हैं कई बार कि डेवलपमेंट जो है वो इस तरीके के साथ होनी चाहिए और उसमें ये जो चीज़ें जो है इन्वॉल्व होनी चाहिए, वो कहीं ना कहीं आज की डेट में कमी है। आने वाले दिनों में गवर्नमेंट को चाहिए कि भाई उन चीज़ों को दूर करे और हम हमेशा यही चाहेंगे कि आने वाले दिनों में एक पॉपुलर गवर्नमेंट हो।
मतलब आप चाहते हैं कि जल्द से जल्द जो है जम्मू कश्मीर में अब इलेक्शन होने चाहिए, यहाँ पर एक इलेक्टेड गवर्नमेंट हो, ताकि हर एक कम्युनिटी की, चाहे वो बिजनेस कम्युनिटी हो या किसी तरह का भी जो तरह के व्यवसाय से जुड़े हुए लोग हों, उनकी बातें जो हैं प्रॉपरली रिड्रेस की।
मैं इस बारे में दो चीज़ें ज़रूर कहना चाहूँगा। देखिए, जो आज जम्मू और कश्मीर के हालात सुधरे हैं, अभी की जो पिछले दिनों में इंसिडेंट हुए हैं, चाहे वो रजौरी का हुआ है, चाहे वो पुंछ का हुआ, चाहे वो सिदड़ा में हमारे जो पुलिस के लोगों ने कुछ उग्रवादियों को मारा है, इस इन इंसिडेंट को छोड़ कर के जो जो कुछ भी आज की डेट में बदलाव हुए हैं वो एलजी गवर्नमेंट के टाइम में हुए हैं। और मैं समझता हूँ कि हम लोग हर बार सिर्फ सिर्फ और सिर्फ क्रिटिसिज्म नहीं कर सकते, अगर कोई अच्छा काम करता है उनको अप्रिशिएट भी करते हैं। कल जो है यहाँ ट्रांसपोर्ट नगर में काम शुरू हुआ है, चौंतीस करोड़ रुपया जो है वो फर्स्ट फेज़ में दिया गया है। यहाँ पर हमारी ही डिमांड थी, हमने बार बार रिक्वेस्ट की थी और कल अल्टीमेटली मैं मुझे भी इनविटेशन था, हमारी टीम को इनविटेशन था, हम गए थे वहाँ और उनकी तरफ से भी ये कहा गया कि ये चैम्बर की डिमांड पे आज हम लोग जो है यहाँ पर काम जो है वो करवा रहे हैं। एक बहुत बड़ी बात है कि चैम्बर की डिमांड जो है वो सुनी जाती है, आज वहाँ पर काम शुरू हुआ है। तो इस तरह के काम जो हैं आगे हम लोग बहुत कोशिश करने के बाद भी जम्मू में ऐसे काम जो हैं वो नहीं मिल पाते थे। पॉपुलर गवर्नमेंट थी, वो अपने हिसाब से चलती थी, लेकिन फिर भी मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि इतनी चेंज जो है वो आज की एलजी गवर्नमेंट में हुई है, लेकिन अल्टीमेटली मतलब हमें पॉपुलर गवर्नमेंट की ज़रूरत है ही है और आने वाले दिनों में हम चाहेंगे कि भाई एक पॉपुलर गवर्नमेंट जहाँ पर बने, ताकि क्योंकि आज के दौर में किसी से मिलना इतना आसान नहीं है, सेक्रेटरीट में जाना इतना आसान नहीं है, लेकिन जब पॉपुलर गवर्नमेंट होती है, क्योंकि वोट वोट की राजनीति है, वोट की राजनीति में हमेशा जो इलेक्टेड मेंबर होते हैं उनको सोचना पड़ता है कि आने वाले दिनों में हमें फिर कोई नुकसान ना हो और बात को मानना भी पड़ेगा।
आम लोगों के साथ ज़्यादा कांटेक्ट रहता है, पॉपुलर गवर्नमेंट के जो रिप्रेजेंटेटिव हैं मिल सकते हैं, क्योंकि सरकार के जो लोग हैं, बाबू लोग हैं, उनसे आम लोगों की अप्रोच नहीं है। जैसे कि आपको इतनी मुश्किल आ रही है आम लोगों। लेकिन मैं आपसे सर एक आखिरी प्रश्न पूछूंगा कि आपकी चैम्बर ने भी काफ़ी अच्छा काम किया हुआ है, अब जिस तरह से हालात नज़र आ रहे हैं कि शायद टेन्योर भी अब ख़त्म हो रहा है, कि कोई यहाँ भी इलेक्शन के आसार हैं?
हैं, हमने देखिए जो पिछली बार इलेक्शन हुए थे कोर्ट के निर्देश पे हुए थे और मैं समझता हूँ कि बड़ा अनफॉर्चुनेट था हमारे चैम्बर के लिए। आज तक कभी ऐसा हुआ नहीं था और किसी भी प्रेसिडेंट ने अपने टेन्योर को बढ़ाने की कोशिश नहीं की थी। और मुझे लगता है कि मैं कम से कम मैंने हमेशा यही सोचा है, क्योंकि हमारा एक कॉन्स्टिट्यूशन है और मैं जो भी काम करता हूँ यहाँ पर एज़ पर कॉन्स्टिट्यूशन करता हूँ और कॉन्स्टिट्यूशन में बड़ा क्लियर है इलेक्शन के बारे में, उन्होंने बिल्कुल क्लियर है कि दो साल के बाद इलेक्शन होनी चाहिए और हमारा पीरियड जो है अब ऑलमोस्ट ख़त्म है और हमारी इलेक्शन जो है वो ड्यू हो चुकी है। हो चुकी है मीन्स कि हमारा यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक मार्च अप्रैल में इलेक्शन होते हैं और उस टाइम में हम लोग इलेक्शन करवा देंगे और बहुत जल्द हम लोग जो है वो अनाउंस करने वाले हैं कि कब हम हमारी इलेक्शन होगी।
तो क्या इस बार आप कंटेस्ट करेंगे दोबारा?
मैं तो समझता हूँ कि मैं तो अपनी टीम के साथ ही कंटेस्ट कर रहा हूँ। अब टीम में कौन कौन हमारे साथ चलता है कौन नहीं चलता है, ये उनका अपना निर्णय रहेगा, लेकिन मेरी कोशिश है और मैं कंटेस्ट जो है एज प्रेसिडेंट जो है वो मैं कर ही रहा हूँ। आप देख रहे हैं साथ में हमारी बिल्डिंग का काम शुरू हुआ हुआ है। और इसके अलावा <clears throat> मेरी हमेशा कोशिश रही है कि जब कभी भी कोई इशू आए, कोई भी हो, मैंने जम्मू के सिर्फ अपने जो रजिस्टर्ड मेंबर हैं मैं उनके लिए नहीं खड़ा होता, बल्कि मैं हमेशा जम्मू की जनता के लिए खड़ा हो जाता हूं। और मुझे ये फीलिंग है कि एक छोटा दुकानदार जो हमारे पास रजिस्टर्ड नहीं हो सकता, वो भी मेरा मेंबर है। और मैंने हमेशा इसी बात को लेकर के और स्ट्रगल किया है। पिछले दो साल में मैं चाहे वह कितनी बार मुझे सड़कों पे भी खड़ा होना पड़ा, मैं उससे पीछे नहीं हटा। और आने वाले दिनों में भी मेरी यही कोशिश रहेगी कि बिज़नेस कम्युनिटी के लिए मैं जो कुछ कर सकूँगा, मैं इसमें अपने आप को खुशकिस्मत समझ पाऊँगा कि मैंने अपने बिजनेसमैन के लिए, बिज़नेस के जो मैं भी, क्योंकि मैं भी बिजनेसमैन हूँ, तो मैं उनके लिए कुछ कर सकूँ, ये मेरी खुशकिस्मती रहेगी। धन्यवाद।
Views Today के साथ बातचीत के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे अरुण गुप्ता जी, काफ़ी मुद्दों पर इन्होंने खुल के बातचीत की और साफ तौर पर उन्होंने सरकार से यही एक रिक्वेस्ट की है, डिमांड की है कि जो बिजनेस कम्युनिटी है जिनकी लीज़ ख़त्म हो चुकी है, उनको जो है दोबारा से एक premium तय किया जाए, क्योंकि उनका एक बिजनेस सेटअप है, उनके साथ कई लोग जो हैं उनकी एम्प्लॉयमेंट जुड़ी हुई है, उनका काम काज जो है उनसे जुड़ा हुआ है, उसे एक बैठकर एक premium तय किया जाए और ताकि उनको अपने बिजनेस को आगे बढ़ाने का मौका मिले, ना कि क्योंकि यहाँ का बिजनेस जो कम्युनिटी है वो बहुत एक छोटी बिजनेस कम्युनिटी है, अगर ऐसे re-auction में लाएं तो कंपटीशन में मुश्किल हो सकती है, क्योंकि बाहर के लोग भी अब कंपटीशन कर सकते हैं जब से आर्टिकल 370 की एब्रोगेशन हुई है। इसी तरह की उन्होंने बात पर साफ तौर पर कहा कि जम्मू के जो बिजनेस कम्युनिटी है उसका इंटरेस्ट जो है वो हर्ट ना हो, इसका सरकार पूरा ध्यान दे।